नमस्ते दोस्तों, मैं गई थी मेरे ससुराल में। वहाँ जाके सोचा क्यों ना आपके लिए एक चिकन का रेसिपी बना लेती हूँ। तो पहले चिकन को मैं अच्छे से धो लिया था, फिर उसके साथ थोड़ा नमक मिला के रख दिया था। इधर कढ़ाई के अंदर मैं तेल को डाल दिया, फिर उसके साथ बारीक काट के प्याज को भी डाल दिया था बेरेस्ता बनाने के लिए। और क्या, बेरेस्ता जब रेडी हो गया ना फ्रेंड्स, फिर उसे धीरे धीरे छान के रख दिया। अब जब ठंड हो गया ना, तब उसे पेस्ट बना लिया। फिर उसी तेल के अंदर दो तेज पत्ता, सूखे लाल मिर्च, दालचीनी, लौंग, इलायची दे के थोड़ा फ्राई कर लिया। फिर धीरे धीरे हौले हौले चिकन को जो एक एक करके पीस को उस तेल के अंदर डाल दिया। फिर चिकन का जब थोड़ा कलर चेंज हो गया ना फ्रेंड्स, तब उसके साथ तीन चम्मच जैसा अदरक लहसुन के पेस्ट, एक एक चम्मच तीखा रेड चिली, कश्मीरी रेड चिली, धनिया, जीरा पाउडर में डाल दिया था। फिर उसे भी अच्छे से पकाया। अब धीरे धीरे उसके साथ मैं एक चम्मच जैसा हल्दी पाउडर भी डाल दिया। मसाला को एक साथ अच्छे से पकाया। फिर क्या, उसे चार मिनट के लिए भी ढक दिया था। ढक्कन दिया मैं नहीं दिखाया फ्रेंड्स। ढक्कन से जब हटाया ना, फिर क्या देखो चिकन का कलर कितना अच्छा आ गया और चिकन से थोड़ा पानी भी निकल आया। अब क्या, उसके साथ में स्वाद अनुसार नमक को डाल दिया। पहले मैं नमक मिलाया था ना फ्रेंड्स, इसलिए और एक चम्मच जैसा नमक को मिलाया था। अब उसके साथ एक चम्मच जैसा फेंटा हुआ दही को डाला और तीन चम्मच जैसा काजू चार मगज पेस्ट को डाल दिया। फिर वो बेरेस्ता पेस्ट को भी डाल दिया था। फिर उसे अच्छे से उसके साथ मिला लिया। धीमी आंच में धीरे धीरे उसे हौले हौले अच्छे से मिलाना और अच्छे से पकाना। फिर क्या, उसे पाँच मिनट के लिए धीरे धीरे पकाना। पाँच मिनट के बाद फ्रेंड्स chicken korma recipe हो गया। फिर ऊपर से थोड़ा गरम मसाला ऐसे डाल दिया, उसे भी अच्छे से मिलाया। अब क्या, आप लोग घर में ऐसे chicken korma recipe रेडी करना। गेस्ट जब आए ना तब उसे रेडी करके खिलाना, खुद भी खाना, फैमिली को भी खिलाना। और क्या, बारिश के मौसम में बहुत ही अच्छा लगेगा फ्रेंड्स। और क्या, खुद का चैनल समझ के मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करना।